नमस्कार बच्चों, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आपके एग्जाम पास आ चुके हैं, आपके एग्जाम हो भी रहे हैं, पीरियोडिक टेस्ट आप दे रहे हो, पीरियोडिक टेस्ट टू होना है, आपके मिड टर्म एग्जाम होने हैं और एनुअल एग्जाम होने हैं। तो आपके ऊपर एक तरफ तो एक्साइटमेंट है, एक्साइटमेंट है कि आप बोर्ड क्लास में जाने वाले हो, फाइनली आप टेंथ क्लास में होने वाले हो, आपको वीआईपी ट्रीटमेंट मिलेगा, घर पर भी मिलेगा, स्कूल में मिलेगा, भाई बोर्ड क्लास में जाओगे। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर नर्वस फील कर रहे हो क्योंकि रेगुलर क्लासेस अगर नहीं हो पाती है या फिर एकदम से अगर एग्जाम आ जाते हैं तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम कितना कवर करें, क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें। तो इसीलिए DoE की तरफ से आपके लिए Focus Syllabus रिलीज किया गया, ऑफिशियल ये सिलेबस रहेगा जिसमें आपको बताया गया कि आपको इन टॉपिक के ऊपर फोकस करना है, यानी इन टॉपिक्स को ही आपको पढ़ना है, बाकी टॉपिक्स पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर हम हिंदी की Focus Syllabus की बात करेंगे कि कौन से टॉपिक्स को हम कवर करें। अगर हम Focus Syllabus कर लेते हैं तो ज़्यादा लेंथ ही नहीं है, आप थ्री फोर डेज की रिवीजन के साथ आप अभी भी अगर फिफ्टी परसेंट पे हो तो आप नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट पे जा सकते हो, बहुत ईजी हो जाएगा। तो चलिए हम बात करते हैं हिंदी में हमें कौन से चैप्टर्स या टॉपिक्स के ऊपर फोकस करना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्षितिज की। क्षितिज भाग वन की बात करेंगे, भाग एक, उसमें गद्य खंड में दो बैलों की कथा, सांवले सपनों की याद, प्रेमचंद के फटे जूते, ये तीन चैप्टर रहेंगे, तीन पार्ट रहेंगे जिनके ऊपर फोकस करना है। किसके लिए? पठित गद्यांश आपके इन्हीं चैप्टर में से रहेंगे, जो आपके प्रश्न रहने हैं वो भी इन्हीं चैप्टर से रहेंगे। काव्यखंड की बात करें जिसमें आपके पठित काव्यांश पूछे जाते हैं या फिर प्रश्न जो पूछे जाते हैं कविता पर आधारित, तो उसमें हमें तीन जो टॉपिक है उन पर आ, हमें फोकस करना है। साखियां और शब्द एक, सवैये रसखान जी द्वारा रचित, और कैदी और कोकिला, यानी कि इन तीन कविता पर हमें फोकस करना है। किसके लिए? पठित काव्यांश के लिए और प्रश्नोत्तर के लिए। ओके, और तीन ही हमारे गद्य खंड में चैप्टर रह जाते हैं जिनको हमें अच्छे से तैयार करना है। तीनों चैप्टर और ये कविता काफी आसान है। उसके बाद कृतिका, कृतिका की बात की जाए तो कृतिका में भाग एक में हमारे दो चैप्टर हैं, सिर्फ दो चैप्टर। रीढ़ की हड्डी जगदीश चंद्र माथुर के द्वारा बहुत अच्छा चैप्टर है, आसान भी चैप्टर है, और माटी वाली विद्यासागर नौटियाल द्वारा रचित है। तो इन दो चैप्टर को हमें तैयार करना है। ओके, तो ये हो गए हमारे चैप्टर जो बहुत कम रह गए, तीन जमा दो पांच और तीन कविताएं रह गई। अब व्याकरण या रचनात्मक लेखन की बात करें कि हमें क्या तैयार करना है, क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना, तो यहाँ पर काफी सारे टॉपिक्स आपके रहेंगे जिनको आपको तैयार करना है। तो इसमें उपसर्ग और प्रत्यय आसान है, कर लोगे आप। उपसर्ग और प्रत्यय है ये आपको तैयार करना है। समास को तैयार करना है। अर्थ की दृष्टि से वाक्य भेद, अर्थ की दृष्टि से केवल पूछे गए, ओके, रचना के आधार पे या अन्य आधार पे नहीं, सिर्फ अर्थ की दृष्टि से वाक्य कितने प्रकार के होते हैं। शब्दालंकार में अनुप्रास, यमक और श्लेष अलंकार है, इनकी बात की जानी है। अनुप्रास अलंकार कैसे होता है, जैसे अगर हम कण कण से किरणें निकली। अब जैसे क की पुनरावृत्ति अगर हो रही है किसी भी शब्द में तो क्या है, अनुप्रास अलंकार है। ऐसे यमक अलंकार है, श्लेष अलंकार है, तो बहुत आसान से अलंकार रह गए, तो इनको करना है। और अर्थालंकार में आपको उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अतिशयोक्ति और मानवीकरण अलंकार करना है, जिनको हम एक वीडियो में डिस्कस भी करने वाले हैं। तो ये आपके अलंकार हैं जिनको तैयार करना है। ये तो पूछे ही जाएंगे, पूछे किस लिए जाएंगे, क्योंकि यहाँ के अलावा ये आपकी कविता में भी पूछे जाएंगे कि यहाँ पर कौन सा अलंकार है। उसके बाद संकेत बिंदुओं के आधार पर समसामयिक या व्यवहारिक जीवन से जुड़े विषयों पर आपको अनुच्छेद लिखना है। समसामयिक और व्यवहारिक विषय, ये ध्यान में रखिए। जैसे इसमें स्वास्थ्य का हमारे जीवन में क्या महत्व है, पर्यावरण संरक्षण कैसे किया जा सकता है, प्रदूषण की समस्या है, या फिर शिक्षा, ऑनलाइन शिक्षा का महत्व है। तो इस प्रकार के विषय जो समसामयिक है, जो व्यवहारिक विषय है, ओके, तो हमें स्वस्थ क्यों रहना चाहिए, कैसे रह सकते हैं, कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड भी कोई विषय हो सकता है। तो ये जो हमारे आसपास के विषय है उनसे जुड़ा एक आपका निबंध रहेगा। उसके बाद औपचारिक और अनौपचारिक पत्र लेखन है। हालांकि इनका विषय बिंदु भी हमारा यही रहेगा जो आपसे जुड़ा हुआ है, आसान रहेगा, जिनको आपने वर्कशीट में प्रैक्टिस किया या फिर आपके स्पोर्ट मटेरियल में दिए गए। स्पोर्ट मटेरियल के अलावा कहीं नहीं पूछा जाएगा। स्पोर्ट मटेरियल में जो आपको सजेस्टेड दिए गए उन्हीं में से आपका पत्र लेखन रहेगा। संवाद लेखन रहेगा, जिसमें संवाद लेखन तो कोई भी टॉपिक दिया जाए आपको थोड़ा सा फील करना है कि आप उस सिचुएशन में खुद शामिल हो, तो आपको संवाद लिखना है जो कि ज़्यादा लेंथी नहीं लिखना होता, उतना तो आप लिख सकते हो। उसके बाद लघु कथा लेखन भी होगा। आपको हो सकता है सिचुएशन दी जाए या फिर कोई चित्र दिया गया दिया जाए, उस पर आपको एक लघु कथा लिखनी है, तो उसको आपने जो जो भी उसके भाग होते हैं, जैसे उसका शीर्षक होता है, उसमें प्लॉट होता है, जो चरित्र होते हैं, करैक्टर होते हैं, तो उनको ध्यान में रखना है और एक छोटी सी कहानी लिख देनी है। उसके बाद पठित और अपठित जो बोध है, गद्यांश और पद्यांश है, उसका अभ्यास करना है। तो पठित के लिए हमने चैप्टर की बात कर ली कि कौन से रहेंगे। अपठित के लिए भी आपके लिए कहाँ से हो सकते हैं, वैसे तो आपके सिलेबस से नहीं होंगे, लेकिन आपके जो स्पोर्ट मटेरियल में दिए गए हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। जैसे कि इंग्लिश में आने वाला है, इंग्लिश में क्या आने वाला है, हमने Focus Syllabus में डिस्कस किया है कि इंग्लिश में आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट जो अनसीन पैसेज रहेंगे वो वही रहेंगे जो आपके स्पोर्ट मटेरियल में दिया गए। तो ऐसा ही हिंदी में कुछ रहने वाला है। तो ऐसे ही आप अपने सिलेबस की तैयारी कीजिए, इन टॉपिक्स के ऊपर फोकस कीजिए। हम ऑलरेडी आपके बाकी सब्जेक्ट, इंग्लिश का है आपका या सोशल साइंस का है या साइंस का है, वो हम डिस्कस कर चुके हैं। और सोशल साइंस के आपके chapter wise most important questions भी हम डिस्कस कर चुके हैं। जल्दी आपके बाकी सब्जेक्ट के भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या जो भी डाउट्स हैं वो हम क्लियर करेंगे। हाँ, अगर आपका कोई डाउट्स है तो आप कमेंट करके बताइए या फिर हमारा Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए, बड़ा अच्छा एक प्लेटफॉर्म आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप पर्सनली तौर पर मुझसे अपने क्वेश्चन है वो पूछ पाओगे। उम्मीद करता हूँ आपकी स्टडी बेहतर तरीके से चल रही होगी। ऐसे ही पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, हमारे साथ बने रहिए। और अगर ये आपको लगा कि यूजफुल वीडियो तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you, bye bye, have a nice day.